आज फ्रेंड्स हम वृत्त के बारे में डिस्कस करेंगे, वृत्त क्या होता है और इसका डिफिनेशन क्या होता है। जैसा कि आप देख देखते हैं, रोज चंद्रमा को देखते हैं, चंद्रमा जिस प्रकार गोलाकार होता है, वृत्त ठीक उसी प्रकार का होता है। हम देख सकते हैं कि ये चंद्रमा का टाइप का है और ये गोलाकार है, तो इसी को वृत्त बोलते हैं। और इसकी पूरी लंबाई को, पथ की पूरी लंबाई को हम लोग परिधि बोलते हैं। और इसके जो केंद्र से जो बीच वाला बिंदु है इसको केंद्र बोलते हैं। और इससे जो परिधि तक खींची गई रेखा होती है वो त्रिज्या होती है फ्रेंड्स। और व्यास से, व्यास वो चीज रेखा होता है जो केंद्र से होकर गुजरता है। तो आइए हम जानते हैं इसका डिफिनेशन क्या होता है। तो इसका डिफिनेशन होता है किसी एक निश्चित बिंदु से समान दूरी पर स्थित बिंदु का बिंदु पथ वृत्त कहलाता है। यह निश्चित बिंदु वृत्त का केंद्र कहलाता है। केंद्र और वृत्त की परिधि के किसी भी बिंदु के बीच की दूरी वृत्त की त्रिज्या कहलाती है। वृत्त एक साधारण बंद वक्र होता है जो समतल को दो क्षेत्रों में विभाजित करता है, एक आंतरिक और एक बाहरी। आशा करता हूँ आपका डिफिनेशन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं, वृत्त से संबंधित जितने भी टर्म हैं उस टर्म को भी समझते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है कि त्रिज्या किसको बोलते हैं। वृत्त के केंद्र एवं परिधि पर के बिंदु को जोड़ने वाली रेखा क्या होती है, त्रिज्या होती है। यानी वृत्त के केंद्र इसको और परिधि पर के जोड़ने वाली रेखा क्या होती है, ये त्रिज्या होती है, जिसको हम लोग आर से डिनोट करते हैं। नेक्स्ट जो पॉइंट है जो वृत्त से रिलेटेड है, जीवा किसको बोलते हैं। वृत्त की परिधि पर स्थित किसी दो बिंदु को जोड़ने वाली रेखा क्या होती है, जीवा कहलाती है। तो वृत्त के ये यहाँ पे परिधि है, यहाँ पे दो बिंदु को जोड़ने वाली रेखा क्या होती है, जीवा कहलाती है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वृत्त से रिलेटेड कि व्यास किसको बोलते हैं। वृत्त के केंद्र से गुजरने वाली जीवा व्यास कहलाती है। व्यास सबसे बड़ी जीवा है, यानी केंद्र से होकर जो वृत्त की परिधि को टच करती हुई लाइन है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, व्यास बोलते हैं। इसको हम लोग डी से रिप्रेजेंट करते हैं। नेक्स्ट जो वृत्त से रिलेटेड जो पॉइंट है, चाप। वृत्त का एक खंड चाप कहलाता है। जैसे ए और बी, ये क्या हुआ, एक खंड चाप कहलाता है, इसको हम लोग चाप बोलते हैं। ए भी चाप हुआ और चाहे कोई भी पॉइंट लीजिए, ये भी एक क्या हो गया, चाप हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट जो पॉइंट है स्पर्श रेखा। एक ऐसी रेखा जो वृत्त को केवल एक ही बिंदु पर स्पर्श करे उसको क्या बोलते हैं, स्पर्श रेखा बोलते हैं। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं वृत्त को एक ही बिंदु पर स्पर्श कर रहा है तो इसको स्पर्श रेखा बोलते हैं। नेक्स्ट जो अर्धवृत्त, किसी वृत्त का व्यास परिधि को दो समान चाप में विभाजित करता है और प्रत्येक चाप अर्धवृत्त कहलाता है। यहाँ पे देख सकते हैं कि जो अर्धवृत्त होता है, सेमी सर्कल होता है, वृत्त को दो भागों में डिवाइड करता है। त्रिज्याखंड, दो त्रिज्या एक चाप के द्वारा घिरे भाग को त्रिज्याखंड कहते हैं। जैसे यहाँ पे दो त्रिज्या यहाँ पे हो गया और एक चाप द्वारा घिरे गए खंड को हम लोग क्या बोलते हैं, त्रिज्याखंड बोलते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। तब तक के लिए बाय।